तेरह साल बाद 38 आरोपियों को होगी फांसी की सजा। जुलाई 2008 अहमदाबाद वासियों के लिए काला दिन के रूप में साबित हुआ था। जुलाई 2008 में अहमदाबाद में 78 लोगों ने 70 मिनट में 21 धमाके किए। इन धमाकों में कई लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। अहमदाबाद में हुए सीरियल बम ब्लास्ट के मामले में स्पेशल कोर्ट ने दोषियों को सजा देने का ऐलान कर दिया है। कोर्ट ने 8 फरवरी को 78 में से 28 आरोपियों को बरी कर दिया है। एक आरोपी सरकारी गवाह बन गया था, लेकिन उनचास आरोपियों में से 38 आरोपियों को फांसी की सजा और 11 आरोपियों को आखिरी सांस तक उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। आपको बता दें, अहमदाबाद की स्पेशल कोर्ट के जज अंबालाल पटेल ने छह पन्नों का एक फैसला दिया है। इस फैसले में दोषियों को फांसी की सजा के साथ-साथ पीड़ित परिजनों को मुआवजा देने का भी आदेश दिया है। कोर्ट ने इन धमाकों में मारे गए लोगों के परिजनों को एक लाख रुपए का मुआवजा और गंभीर रूप से घायलों को पचास हजार व मामूली घायलों को पच्चीस हजार रुपए देने का आदेश किया है। अब आपको बता दें क्या था अहमदाबाद का धमाका, क्या था वो काला दिन। 26 जुलाई 2008 को अहमदाबाद में तकरीबन छह बजकर पैंतालीस मिनट पर पहला बम धमाका हुआ। यह धमाका अहमदाबाद के मणिनगर में हुआ। उस समय मणिनगर मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी की विधानसभा क्षेत्र में आता था। उसके बाद एक के बाद एक 70 मिनट तक 20 धमाके हुए। इन धमाकों में लगभग छप्पन लोगों की मौत हुई और सैकड़ों की संख्या में लोग घायल हुए। इन बम धमाकों की जिम्मेदारी इंडियन मुजाहिदीन ने 2002 में हुए गोधरा कांड का बदला लेने के लिए ली थी। आतंकवादियों ने धमाके के लिए साइकिल का इस्तेमाल किया था। उन्होंने साइकिल में टिफिन में बम रखकर लगाए थे। भीड़भाड़ वाली जगह में इन धमाकों को किया गया था। और ख़ास बात यह कि इन धमाकों से पाँच मिनट पहले आतंकियों ने न्यूज एजेंसियों को एक मेल किया था, जिसमें लिखा था, जो चाहे कर लो, रोक सकते हो तो रोक लो। इन धमाकों में इंडियन मुजाहिदीन और student Islamic movement of India से जुड़े आतंकी शामिल थे। फिलहाल इस फैसले से पीड़ित परिजनों के चेहरे पर खुशी आ गई है। इन आतंकियों पर और कोर्ट के इस फैसले पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। यदि ये वीडियो आप Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्ले स्टोर से KIA NEWS ऐप को डाउनलोड करना मत भूलिए।